Hello class tenth students, pair of linear equation in two variables के सेकंड एक्सरसाइज के सेकंड क्वेश्चन को हम लोग आज के वीडियो में सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन कह रहा है solve this and this, hence find the value of m for which y equals to m x plus three. हमें इस इक्वेशन और इस इक्वेशन को क्या करना है, सॉल्व करना है। बहुत ईजी है, ठीक है। पहला हमें दिया है two x plus three y बराबर इलेवन, दूसरा दिया है two x minus four y बराबर माइनस ट्वेंटी फोर। तो हम लोग सब्सटीट्यूशन मेथड का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि ये जो एक्सरसाइज है वो सब्सटीट्यूशन मेथड के ऊपर बेस्ड है। थ्री वाई को पहले उधर भेजेंगे तो क्या जाएगा टू एक्स बराबर इलेवन माइनस थ्री वाई, है ना। अरे भाई ये प्लस में उधर जाएगा माइनस में ना आएगा। फिर ये टू जो है वो एक्स के साथ मल्टीप्लाई है तो जब टू उधर जाएगा तो डिवाइड में आ जाएगा, तो ये जाएगा एक्स बराबर eleven minus three y divide by two. तो यहाँ x की वैल्यू आ गई इस इक्वेशन से, तो जहाँ से x की वैल्यू निकालते हैं उसका इस्तेमाल दोबारा नहीं करते हैं, इसका इस्तेमाल अब हम लोग नहीं करेंगे। तो यानी किसका इस्तेमाल करेंगे फिर, इसका। यहाँ पे x के जगह हम लोग ये पूरा का पूरा फ्रैक्शन भर देंगे, इस x के जगह ये पूरा पूरा फ्रैक्शन भर देंगे तो क्या मिलेगा हमें, two times eleven minus three y divided by two minus four y बराबर माइनस ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो ये टू से पहले टू कट जाएगा, टू से टू कट जाएगा तो हमें मिलेगा eleven minus three y, bracket हटा सकते हैं, माइनस फोर वाई बराबर minus twenty four, minus four y minus three y मिलके माइनस सेवन वाई हो जाएंगे, equals to minus twenty four. ये इलेवन जब उधर जाएगा तो माइनस में चल जाएगा, तो माइनस सेवन वाई बराबर minus twenty four minus eleven, solve करेंगे माइनस थर्टी फाइव आएगा, इधर माइनस सेवन वाई है, माइनस से माइनस कट जाएगा, सेवन से फाइव बार में थर्टी फाइव कट जाएगा, y की वैल्यू हमें मिल जाएगी फाइव, ठीक। और अगर y की वैल्यू फाइव आ चुकी है तो यहाँ पे जब y रख देंगे तो हमें x भी मिल जाएगा। X इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, eleven minus three into y की जगह फाइव डिवाइड बाई टू, तो इलेवन माइनस फिफ्टीन हो जाएगा डिवाइड बाई टू, इलेवन में से फिफ्टीन घटाएंगे माइनस फोर बाई टू हो जाएगा, तो माइनस टू आएगा x का वैल्यू। X का वैल्यू क्या आएगा, माइनस टू। तो मैंने इस इक्वेशन को सॉल्व कर लिया है। क्वेश्चन में कहा था कि m की भी वैल्यू निकालना है अगर y बराबर एम एक्स प्लस थ्री है तो, ठीक है। देखिए हमें इसको भी सॉल्व करना था, तो y बराबर क्या है, एम एक्स प्लस थ्री है। अभी हम लोगों ने देखा कि y की वैल्यू क्या आई है, फाइव आई है, यहाँ m है, x की वैल्यू क्या आई थी, माइनस टू आई थी, प्लस थ्री, तो जाएगा फाइव बराबर minus two m plus three, ये जब थ्री उधर जाएगा तो फाइव के साथ माइनस जाएगा, फाइव माइनस थ्री बराबर माइनस टू एम, फाइव में से थ्री घटाएंगे टू आएगा, इधर आ जाएगा माइनस टू एम, ये जो माइनस टू है उधर जाएगा डिवाइड में आ जाएगा तो एम की वैल्यू आ जाएगी two by minus two, two से टू कट जाएगा, एम का वैल्यू आएगा माइनस वन।
नीचे माइनस वन है ना, नीचे माइनस का साइन इसलिए आंसर माइनस में आएगा। टू से टू कट रहा है यानी वन, इसलिए माइनस वन एम का वैल्यू। तो तीनों वैल्यू मैंने निकाल दी है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा, ठीक है। आ, अगर समझ में आया तो मैं आपको एक क्वेश्चन होमवर्क दे रहा हूँ। एक्स प्लस टू वाई बराबर अगर सिक्स है और एक्स प्लस थ्री वाई बराबर एट है तो वाई की वैल्यू और एक्स की वैल्यू कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इस इक्वेशन और इस इक्वेशन को सॉल्व करके एक्स और वाई की वैल्यू कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।